Hello students, welcome back to my channel. My name is Sehrish और आज मैं आप लोग को इस वीडियो में इंग्लिश के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताने वाली हूँ। Class-12th SENIOR SECONDARY वालों के लिए वीडियो है, Class-12th वाले बच्चों के लिए। तो इस वीडियो में जो मैं आप लोग को आज इंग्लिश के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताऊंगी, वो क्वेश्चंस जो आप लोग के EXAM में ज़रूर आएंगे। तो ये वाले क्वेश्चंस जो आप लोग को अच्छे से याद करने हैं, ध्यान रखना है ये सारे क्वेश्चंस को, क्योंकि ये EXAM में ज़रूर आने वाले हैं। तो ध्यान से आप लोग देखिएगा वीडियो। और ये जितने भी क्वेश्चन हैं मैं आप लोग को एक्सप्लेन करूँगी, समझाऊंगी अच्छे से। तो कुछ भी डाउट हो तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ लीजिएगा। टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन हैं, ट्वेंटी क्वेश्चन आप लोग को याद करना है, ध्यान में रखना है, नोट डाउन करना है, नोट डाउन कर लीजिएगा, स्क्रीनशॉट लेना है स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। ये पार्ट वन वीडियो है, दो तरह के मैंने, अ, वीडियो बनाई है, पार्ट वन पार्ट टू करके। पार्ट वन में मैंने टेन क्वेश्चंस बताए हैं, बाकी के टेन क्वेश्चंस जो मैंने पार्ट टू में बताए हैं। तो ये पार्ट वन वीडियो है। पार्ट टू का वीडियो का जो लिंक है मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो वहाँ से जाके आप लोग पार्ट टू वीडियो ध्यान से देख लीजिएगा, मिस मत करिएगा। दोनों वीडियो आप लोग ध्यान से देखिएगा और सारे क्वेश्चन ध्यान में रखिएगा, याद कर लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा। और इसके अलावा मैं आप लोग को बताना चाहती हूँ कि अगर आप लोग मेरे चैनल पे न्यू हैं तो फटाफट से मेरे चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पे आप लोग को हर तरह की इन्फॉर्मेशन, सारी अपडेट मिलेगी। इसके साथ साथ जो मैं आप लोग को अपने इस चैनल पर जो है पढ़ाती भी हूँ, NIOS के सारे सब्जेक्ट्स पढ़ाती हूँ। अगर और भी सब्जेक्ट्स आप लोग को पढ़ने हैं तो आप लोग मेरे चैनल पर जाकर विजिट कर सकते हैं, देखिए जाकर के मेरे चैनल को। और उसमें मैंने और भी सब्जेक्ट की वीडियोज़ डाल रखी हैं, चैप्टर्स भी सारे समझा रखे हैं, क्वेश्चन आंसर्स भी बता रखे हैं, तो वो सारी वीडियोज़ आप लोग देख सकते हैं और अपने EXAM की तैयारी भी कर सकते हैं। और NIOS से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन, सारी अपडेट्स जो आप लोग को मेरे चैनल पे टाइम टू टाइम मिलती है। जो भी आप लोग का नोटिस आता है, कोई भी नोटिफिकेशन आता है आप लोगों के लिए EXAM से रिलेटेड, या कोई भी चेंजेस होते हैं, कोई भी ऐसा नोटिफिकेशन जो आप लोग को बताना ज़रूरी है, तो हर तरह की अपडेट्स जो है मैं आप लोग, आप लोग तक जो है पहुंचाती हूँ। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन लेते रहने के लिए चैनल को SUBSCRIBE जरूर करिएगा। तो चलिए मैं आप लोगों को क्वेश्चन आंसर्स जो है समझाना शुरू करती हूँ। तो देखिए पहला क्वेश्चन है यहाँ पे, what are the points to be kept in mind before facing an interview. मतलब आप लोग जब इंटरव्यू देने जाते हैं, ये वाला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, हर बार आता है। आप लोग के सारे क्वेश्चन के बाद लास्ट पोर्शन में एक रिसेप्शनिस्ट से रिलेटेड और आप लोग के इंटरव्यू से रिलेटेड ये जो दो सेक्शंस होते हैं, इनमें से, इनमें से जो आप लोग का ये क्वेश्चन है जो कि आप लोग का हर बार आता ही आता है। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे ज़रूर याद करिएगा। तो इसमें पूछा जा रहा है कि आप लोग को इंटरव्यू देने से पहले कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो आप लोग को अपने ध्यान में रखनी चाहिए। तो आंसर है the points to be kept in mind before facing an interview are as follows. पहला है आप लोग का कि ड्रेस अप्रोप्रिएटली, आप लोग को कपड़े जो है ढंग से पहन के जाना चाहिए। दूसरा है अराइव ऑन टाइम, आप लोग को जो है वक्त पे पहुंचना चाहिए इंटरव्यू के टाइम पर, जो भी आप लोग को टाइम दिया गया हो। थर्ड है माइंड योर मैनर, आप लोग को मैनर्स रखनी चाहिए, एक चलने फिरने से लेकर कि कैसे बैठना है, कैसे बात करना है, हर चीज़ का एक मैनर होना चाहिए। फोर्थ है pay attention of your body language, आप लोग को अपनी बॉडी लैंग्वेज सही से करके रखनी होती है। जैसे कि आप लोग ऐसा नहीं कि आप लोग टेढ़े मेढ़े होके खड़े हैं या आप लोग का थोड़ा एटीट्यूड वाली बॉडी लैंग्वेज है, तो ये सब चीज़ें आप लोग को वहाँ पर मतलब पेशेंस प्लस आप लोग को अपना पोलाइटनेस दिखानी होती है। और फिफ्थ पॉइंट है आस्क इंसाइटफुल क्वेश्चंस, मतलब सेंसलेस क्वेश्चंस आप लोग को नहीं पूछना है, ऐसे क्वेश्चंस पूछिए जिसका कोई सेंस हो। मतलब कि कोई भी क्वेश्चन अगर, क्वेश्चन अगर आप पुटअप कर रहे हैं तो कुछ ऐसा क्वेश्चन हो जो कि मतलब बेसर पैर का ना हो, ढंग का क्वेश्चन पुटअप करिए। उसके बाद यहाँ पे आप लोग का सेकंड क्वेश्चन आता है। सेकंड क्वेश्चन में पूछा गया है mention the name of any four records to be maintain by the receptionist. Receptionist जो होती है उसके पास कोई फोर रिकॉर्ड्स जो है मेंटेन उसे करके रखना चाहिए, वो कौन कौन से हैं, फोर रिकॉर्ड पूछे गए हैं, और भी रिकॉर्ड्स होते हैं लेकिन यहाँ पे टोटल फोर ही पूछा गया है। तो आंसर है The four records to be maintained by the receptionist are as follows. First है लीगल रिकॉर्ड्स, सेकंड है प्रोग्रेस रिकॉर्ड्स, थर्ड है अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स और फोर्थ है कॉरस्पॉन्डेंस रिकॉर्ड। ये चार रिकॉर्ड्स हैं जो कि उसे मेंटेन करके रखना चाहिए। लीगल रिकॉर्ड हो गया कि जैसे कि आप लोगों का पहले में जो लीगल रिकॉर्ड लिखा है उसका मतलब हो गया कि जितने भी जिस भी कंपनी में रिसेप्शनिस्ट है तो वहाँ पे जितने भी काम जो लीगल हैं, जो पेपर वर्क होते हैं, वो सब चीज़ों का रिकॉर्ड रखना चाहिए। सेकेंड हो गया प्रोग्रेस, जो भी कंपनी का काम चल रहा है उन सब चीज़ों का रिकॉर्ड रखना चाहिए। थर्ड हो गया अकाउंटिंग, मतलब कि पैसों से रिलेटेड कि कितना कमाया उस कंपनी ने, कितना जोड़ घटाना, इन सब टाइप की चीज़ों का रिकॉर्ड रखना चाहिए। फोर्थ हो गया कॉरस्पॉन्डेंस रिकॉर्ड, कि वहाँ पे जिस भी कंपनी में जितने भी कैंडिडेट्स मतलब जितना भी स्टाफ वगैरह उन सब का रिकॉर्ड रखना। तो ये टोटल आप लोग के चार रिकॉर्ड्स हैं जो कि रिसेप्शनिस्ट को जो है मेंटेन करके रखना चाहिए। उसके बाद आप लोग का आता है थर्ड क्वेश्चन। ये क्वेश्चन जो आप लोग का आप लोग के चैप्टर में से है, chapter number thirteen the tiger in the tunnel वाला चैप्टर जो उसमें से ये वाला क्वेश्चन है आप लोग का। तो क्वेश्चन है why did the tiger attack Buldeo. Tiger पे टाइगर ने जो है बेल्डियो पे अटैक क्यों किया? आंसर है he knew the dangerous animal in the jungle. उसे पता था कि डेंजरस एनिमल, खतरनाक जानवर जो है उस जंगल में है। As the tiger attacked with a quick run, tiger ने जो है झटके से अटैक, जल्दी से दौड़ करके उस पर अटैक किया बेल्डियो पे। And snarled Buldeo used his axe to defend himself. उसके बाद बेल्डियो ने जो है अपनी लाठी जो थी उसकी, उससे जो है अपने आप को बचाने की कोशिश किया, उसे मारने की कोशिश किया। तो टाइगर ने जो है बेल्डियो को देख करके अटैक किया क्योंकि वो काफ़ी डेंजरस टाइगर था। और फिर बेल्डियो ने जो है टाइगर को देख कर अपने आप को बचाने की कोशिश किया। उसकी जो लाठी थी, आप लोगों ने चैप्टर पढ़ा होगा उसमें बताया गया, उसकी जो लाठी थी उसने उससे जो है उसने अपने आप को बचाने की कोशिश किया, टाइगर को मारने की कोशिश किया, इसलिए जो है टाइगर ने उस पर अटैक करने की कोशिश की। उसके बाद जो आप लोग का आता है fourth question, what are the advantages of using wind energy. ये जो चैप्टर में से चैप्टर नंबर फाइव जो है आप लोग का फ्यूल ऑफ द फ्यूचर, उसमें से ये वाला क्वेश्चन आया है आप लोग का। तो उसमें पूछा गया कि क्या एडवांटेजेस हैं विंड एनर्जी यूज़ करने के। आंसर है the advantages of wind energy are more apparent than the disadvantages. The main advantages include an unlimited free renewable resources, the wind itself, economic value, maintenance cost and placement of wind harvesting facilities. First and foremost, wind is an unlimited free renewable resource. तो इसका मेन यहाँ पे एडवांटेजेस ये बताए हैं कि ये जो है अनलिमिटेड होती है, कि जैसे यहाँ पे आप लास्ट लाइन में देखेंगे first and foremost wind is an unlimited free renewable resource. Renewable resource जो कि एकदम फ्री है, कोई इसका ज़्यादा कॉस्ट नहीं है क्योंकि ये विंड है ऑब्वियसली, क्योंकि विंड तो हवा होती है। तो ये सारे जो इसके एडवांटेजेस हैं कि विंड हार्वेस्टिंग फैसिलिटीज़ है, इकोनॉमिक वैल्यू है, मेंटेनेंस कॉस्ट है, इन सब चीज़ों की जो ये एडवांटेजेस हैं विंड एनर्जी के। इसके बाद जो आप लोग का आता है fifth question, what lesson did his uncle teach him. ये आप लोग का चैप्टर नंबर वन से है। चैप्टर नंबर फर्स्ट जो है आप लोग का माई फर्स्ट स्टेप, जिसमें गवस सुनील गावस्कर की स्टोरी के बारे में जो बता रखा है, उनकी बायोग्राफी बता रखी है। तो ये चैप्टर नंबर वन से आप लोग का क्वेश्चन आया है यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर फाइव। तो इसमें पूछा गया कि उनके जो अंकल थे उनसे उन्होंने जो है गावस्कर जी को जो है क्या टीच किया था, क्या समझाया था। तो आंसर है his uncle taught him the lesson that he had to work hard to earn the India coloured pullovers, there is no shortcut to success. मतलब उन्होंने समझाया कि उसको जो है ये पुलोवर जो है उनका जो अंकल का जो पुलोवर्स थे, जो उसके कोट था वो कलरफुल, तो उस, वो देख कर जो है ये गवस्कर जी वो काफ़ी अट्रैक्ट होते थे। तो उसको जो है अंकल ने समझाया गवस्कर जी को कि इसको जो है अर्न करना पड़ता है, ख़रीदना नहीं होता है, इसे मेहनत करके कमाना होता है। तो इसको कमाने के लिए तुम्हें मेहनत करनी होगी, क्योंकि मेहनत का जो मतलब सक्सेस का जो रास्ता है वो कोई भी शॉर्टकट नहीं होता, उसको जो है आप लोग को मेहनत करके हासिल करना होता है। उसके बाद यहाँ पे आप लोग का आता है sixth question, what precaution did Thimmakka take to protect the plants. यहाँ पे पूछा गया है कि थिमक्का जो है मतलब ये वाला चैप्टर जो है आप लोगों का चैप्टर नंबर थ्री है रीडिंग विद अंडरस्टैंडिंग का सेक्शन वन वाला जो पोर्शन था जिसमें ये वाली स्टोरी थी प्लांट से रिलेटेड, बनियान ट्रीज उन लोग ने जो है लगाई थी, उसको पाल पोस के बड़ा किया था, पूरी बनियान ट्रीज से रिलेटेड जो है यहाँ पे पूरी स्टोरी थी, आप लोग ने पढ़ी होगी। चैप्टर नंबर थ्री जो है आप लोग का रीडिंग विद अंडरस्टैंडिंग, उसी में से ये वाला क्वेश्चन आया है सेक्शन वन में से। तो पूछा गया है यहाँ पे what precaution did Thimmakka take to protect the plants, मतलब उसने थिमक्का ने कौन से प्रिकॉशंस अपने प्लांट्स को जो है प्रोटेक्ट बचाने के लिए जो है तो प्रिकॉशंस लिए थे। यहाँ पे आंसर है Thimmakka took great pains to protect the young plants from being eaten by the cattle, so she put a thorny bushes around them to protect them. तो यहाँ पे आंसर में बता रहे हैं कि थिमक्का ने जो है बड़ी मेहनत से जो है अपने यंग प्लांट्स को जो है बचाने के लिए कि कीड़े उसे ना खा जाएँ, कैटल्स जो है उन प्लांट्स को ना खा जाएँ, उसके लिए साइड साइड जो है उसने लकड़ियाँ बुशेस जो हैं खड़ी कर दिया था, लगा दिया था, ताकि कैटल्स जो है जो कीड़े हैं वहाँ तक पहुँच ना पाए और प्लांट्स को खा ना जाए। उसके बाद आप लोग आता है question number seven, what does the writer think is wrong with his education, what should he really like to learn about. ये चैप्टर नंबर आप लोग का चैप्टर नंबर फोर से आया है, फादर डियर फादर वाला जो आप लोग का चैप्टर है उसमें से वाला क्वेश्चन है। तो जो राइटर है, जो बच्चा था, उसका आंसर है, वो बोल रहा है यहाँ पे पूछ रहा है कि उसकी एजुकेशन के साथ, इस क्वेश्चन में पूछा गया कि उसके एजुकेशन के साथ क्या गलत हो रहा था उसके हिसाब से और क्या चीज़ वो जो है सीखना चाहता था एक्चुअली में। तो आंसर है the writer thinks that education lays emphasises to learn rather the learning how to lead a beautiful life and lesson learn to learn are not applied in daily life, he would like to be able to use it in daily life. मतलब उसके हिसाब से यहाँ पे ये था कि वो जो एजुकेशन ले रहा है, जो पढ़ाई कर रहा है, अगर वो उसको यूटिलाइज मतलब कोई अपना काम ही नहीं कर सकता अपनी लाइफ में, उस चीज़ को, उस एजुकेशन को कोई यूज़ ही नहीं कर सकता अपनी लाइफ में, करके नहीं देख सकता जब कुछ सीख नहीं पा रहा है एक्चुअली में पढ़ पढ़ के और लिख लिख के क्या फ़ायदा। एक्चुअली में जब वो करके वो चीज़ दिखा पाए तभी उस एजुकेशन का फ़ायदा है। तो एक्चुअली मैं वो चीज़ करके देखना चाहता था कि एजुकेशन जो मैं पढ़ रहा हूँ वो एक्चुअल में करके देखूँ कि वो होती कैसी है, खाली लिख लिख के लर्न करके क्या फ़ायदा। तो ये चीज़ जो है उसके हिसाब से उसकी एजुकेशन, उसकी पढ़ाई के साथ जो है गलत हो रही थी, ये चीज़ रॉन्ग थी उसके हिसाब से कि उसको एक्चुअली प्रैक्टिकली उसे करके देखनी थी हर चीज़ की, जब वो कुछ कर ही नहीं पा रहा है एक्चुअली में तो उस एजुकेशन का फ़ायदा क्या, जब वो पढ़ रहा है हर चीज़ लिख रहा है, लेकिन वही चीज़ अगर एक्चुअली लाइफ में उसे अप्लाई करने का टाइम आता है तो वो कर नहीं पाता, तो फ़ायदा क्या हुआ ऐसी एजुकेशन का। उसके बाद जो है आप लोग का आता है एट्थ क्वेश्चन, जो कि आप लोग का चैप्टर नंबर फाइव से ही आया है, फ्यूल ऑफ द फ्यूचर। क्वेश्चन है how is wind energy produced, wind energy produce कैसे की जाती है। आंसर है wind energy is derived through a process where wind is used to generate mechanical power. Wind turbines convert the kinetic energy in the wind into mechanical power generated converts it into electricity. तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि विंड को का विंड का जो इस्तेमाल करके mechanical power and wind turbines को जो जनरेट किया जाता है और कन्वर्ट किया जाता है काइनेटिक एनर्जी In the wind into mechanical power. उसके बाद जो है मैकेनिकल पावर में जनरेट करके कन्वर्ट कर दिया जाता है इनटू इलेक्ट्रिसिटी। इस तरह से जो है विंड एनर्जी को जो है प्रोड्यूस किया जाता है। इसके बाद जो आप लोग का आता है क्वेश्चन नंबर नाइन, जो कि आप लोग का चैप्टर नंबर सिक्स से आया है। चैप्टर नंबर सिक्स है माई ग्रैंड मदर्स हाउस। ये वाला चैप्टर आप लोगों ने पढ़ा होगा, जो कि एक औरत है जो कि अपने ग्रैंड मदर के घर के बारे में जो है यहाँ पे पूरा एक्सप्लेन करती है, पूरी स्टोरी है अपने लव के बारे में, अपनी ग्रैंड मदर को लेकर पूरा यहाँ पे अपनी स्टोरी बताती है। तो यहाँ पे क्वेश्चन है, how does the poet remember her grandmothers and wish her to be alive to seek her love. तो यहाँ पे पोएट जो है कैसे, मतलब how does poet remember, मतलब पोएट को कैसे याद होता है कि मतलब जब उसकी ग्रैंड मदर अपने पुराने बचपन की चीज़ें या यहाँ पे अपने ग्रैंड मदर के हाउस पे आके वो याद करती है, तो वहीं पे ये सोच रही कि वो ग्रैंड मदर जब होती थी तो मैं अपना सारा टाइम कैसे स्पेंड करती थी अपने ग्रैंड मदर के साथ। वहीं पे यहाँ पे वही पूछा गया है कि उसे कैसे रिमेंबर है सारी चीज़ें, जो कि वो विश करती कि काश वो मेरी जो ग्रैंड मदर है वो वापस से ज़िंदा हो जाए और मेरा प्यार देख सकें उनके लिए। तो आंसर है the poet got so much love from her grandmother. Poet को जो है अपनी ग्रैंड मदर से बहुत प्यार मिला था, but now she is dead. वो ग्रैंड मदर जो है मर चुकी हैं। The house were a deserted look in her absence, मतलब उसका दादी माँ का जो घर है पोएट का वो एकदम धूल से सना हुआ है और धूल धूल सा हो गया, डेजर्टेड लुक हो गया है। Even the air inside seem to have frozen the sort for that love from the stranger. मतलब यहाँ पे बोला जा रहा है कि एकदम धूल से सना हुआ, एकदम जमा हुआ उसका घर, दादी माँ का हर चीज़ एकदम जमी जमी सी हो गई है, जैसे फ्रोज़न में हर चीज़ ऐड जाती है। फ्रोज़न इन द सेंस कि आप लोग को पता ही होगा, जम जाना, जैसे हम फ्रीज़र में कुछ रखते हैं तो हर चीज़ जम जाती है, उसी तरह सारी चीज़ें जो है धूल में सन के जम चुकी हैं वहाँ पर, दादी माँ की जितनी भी चीज़ें थी वहाँ पर। For that love from the stranger even in a small quantity. अब वो दादी माँ जैसा प्यार जो है उसे स्ट्रेंजर से कहीं से भी नहीं मिलता है, बहुत कम ही प्यार जो है उसे हर तरफ से अपनी फैमिली से मिलता है, दादी माँ जैसा प्यार उसे आज तक नहीं मिला। She feel lost without her, वो अपना अपने अपने आप को जो है अकेला और खोया सा समझती है अपने आप को ग्रैंड मदर के बिना। She she long for that love, वो बहुत वक्त से उसे वैसा प्यार नहीं मिल पाया। And want to be go back that has to peer through its windows and she wishes that her grandmother were alive to seek that love again. मतलब वो चाहती कि वापस से उसकी ग्रैंड मदर जो है ज़िंदा हो जाए ताकि वो जो है वैसा प्यार दोबारा, वो जो पोएट है वो वैसा प्यार जो दोबारा से पा सके जो कि उसे काफ़ी वक्त से नहीं मिला है। उसके बाद यहाँ पे आप लोग का आता है क्वेश्चन नंबर टेन, जो कि आप लोग का चैप्टर नंबर सेवन से आया, रीडिंग विद अंडरस्टैंडिंग का सेक्शन वन वाला जो है स्टोरी, वहाँ से आप लोग का ये आया है क्वेश्चन। तो इस क्वेश्चन में पूछा गया है why do adolescents get stressed, adolescents जो होते हैं इतना टेंशन क्यों लेते हैं, स्ट्रेस क्यों रहते हैं। आंसर है adolescents are faced with the demands of their developmental task. मतलब उनकी बॉडी में जो है काफ़ी सारी चीज़ें जो है ग्रोथ हो रही होती है, डेवलपमेंट हो रहा होता है उनकी बॉडी में, जिसकी वजह से जो वो ज़्यादा मतलब हर चीज़ एक नेचुरल चीज़ है जो कि टेंशन लेते हैं, जो भी एडोलसेंस होते हैं वो सारे टेंशन लेते ही हैं।
Uh, task, then there are demands to be complex society in which there is cut through competition, so they get stress. मतलब उसके बाद जो है आती है एक सोसाइटी जिसमें काफ़ी ज़्यादा जैसे जनरेशन है, हर तरह की जनरेशन आती है, तो वहाँ पे ज़्यादा कंपटीशन जो है सब में चल रहा होता है, जिसको लेकर के काफ़ी ज़्यादा जोश और बॉडी चेंजेस, हर चीज़ में चेंजेस जाते हैं, जिसकी वजह से जो है माइंड में हर चीज़ में जो ग्रोथ होती है वो उसके हिसाब से जो है एजुकेशन के हिसाब से और हर तरह की कंपटीशन के हिसाब से जो है एडोलसेंस के अंदर जो है टेंशन आ ही जाता है। तो हर तरह की चेंजेस की वजह से, चाहे वो सोसाइटी हो या फिर बॉडी हो उनकी, तो हर तरह की चेंजेस की वजह से जो है एडोलसेंस स्ट्रेस्ड रहते हैं। तो यहाँ तक जो है आप लोग के टेन क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। जैसे कि मैंने आप लोग को वीडियो के स्टार्टिंग में भी बताया था कि मैं टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस आप लोग कैसे बताऊँगी जो आप लोग के EXAM में ज़रूर आएंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो अब वो वीडियो आप लोग मिस मत करिएगा। पार्ट टू का वीडियो का लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो जाकर जल्दी से पार्ट टू वीडियो देख लीजिए। पार्ट वन वीडियो ये थी, पार्ट टू वीडियो का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके देख लीजिएगा। और पार्ट वन वीडियो जो है ध्यान से देखिएगा, सारे क्वेश्चन नोट डाउन कर लीजिएगा, याद कर लीजिएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और EXAM में ज़रूर आएंगे। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल को ज़रूर SCRIBE करिएगा। अगर न्यू है अगर आप लोग मेरे चैनल पर तो चैनल को SCRIBE जरूर करके जाइएगा, ताकि और भी सारा, सारी तरह की इन्फॉर्मेशन, सारी अपडेट और पढ़ाई से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन जो आप लोग तक पहुँचती रहे। और वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा ताकि और भी बच्चों तक जो सारी इन्फॉर्मेशन, सारी अपडेट पहुँचे। प्लस आप लोग की जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो मैंने आप लोग को इस वीडियो में बताया है वो भी सारे बच्चों तक पहुंच जाए। तो जितने भी NIOS के जितने भी कॉन्टैक्ट में हैं आप लोग को, आप लोगों के, तो उन सबको जो है ये वीडियो सेंड कर दीजिए, वीडियो शेयर कर दीजिए। और कुछ डाउट होता है तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और जाके जल्दी से पार्ट टू वाली वीडियो देख लीजिए। तो मिलते हैं पार्ट टू वाली वीडियो में। पार्ट टू वाली वीडियो मिस मत करिएगा, जाके जल्दी से देख लीजिए। तब तक के लिए stay home, stay safe, take care of health and immunity and thanks for watching.